मध्य प्रदेश के आयुष मंत्री रामकिशोर कावरे बुधवार को इंदौर आए, जहां उन्होंने रेसिडेंसी कोठी पर अधिकारियों की बैठक ली। इस दौरान बैठक में जल संसाधन मंत्री तुलसी सिलावट, पर्यटन मंत्री उषा ठाकुर सहित अन्य पदाधिकारी मौजूद रहे। आयुष मंत्री रामकिशोर कावरे ने बताया कि ग्रामीण क्षेत्र में आयुष को बढ़ावा देने के लिए दो सौ बासठ और नए वेलनेस सेंटर स्थापित किए जा रहे हैं। अभी हाल ही में प्रदेश के सौ गांवों में वेलनेस सेंटर शुरू किए गए हैं। इन केंद्रों के माध्यम से एक हजार से अधिक युवाओं को रोजगार के अवसर उपलब्ध कराए जाएंगे। कोरोना काल में आयुष के चिकित्सकों और स्टाफ ने मानवीयता और संवेदनशीलता के साथ कार्य कर आयुष को विशेष पहचान दिलाई है। आयुष के प्रति लोगों का विश्वास बढ़ा है। उन्होंने कहा कि हमारा प्रयास है कि आयुष की गतिविधियां तेजी से विस्तारित हो। इसके लिए विभाग द्वारा कारगर प्रयास किए जा रहे हैं। बैठक में तय किया गया कि शासकीय स्वशासी अष्टांग आयुर्वेद महाविद्यालय इंदौर में त्वचा रोगों के उपचार के लिए शोध केंद्र बनाया जाएगा।
इस कोरोना के समय हमारा आयुष विभाग ने बहुत सारी ऐसे योजना के तहत हमारे उन ग्रामीण क्षेत्रों में त्रिकटु चूर्ण को पहुंचाने का काम किया, चाहे वो हमारा आयुर्वेद के हमारे बी एम एस डॉक्टर हों, चाहे हमारे होम्योपैथ के B H M S doctor हो, चाहे हमारे यूनानी के डॉक्टर हो, इन सब लोगों ने मिलकर बहुत मेहनत करके इस त्रिकटु इस, इस कोरोना के समय उन्होंने काम किया। और आने वाले समय में अब हम इस कोरोना से जब बाहर धीरे धीरे निकल रहे हैं तो हम अपने विभाग के माध्यम से स्वास्थ्य सुविधा कैसे ग्रामीण क्षेत्रों में दें, तो हमारा जो वेलनेस सेंटर हम जो तैयार कर रहे हैं, हमारे वेलनेस सेंटर हमने तीन सौ बासठ वेलनेस सेंटर हमने इस वर्ष में उसको लिया है। सौ वेलनेस सेंटर को हमने एक तारीख से प्रारंभ किया है। दो सौ बासठ वेलनेस सेंटर हम इस फरवरी के लास्ट वीक और मार्च के फर्स्ट वीक तक हम उसको भी तैयार करके उसको भी कार्य प्रारंभ कर देंगे। अब उस वेलनेस सेंटर में हमारा योगा सेंटर है, उस गांव के वहाँ के लोग उसमें योग करें सीखेंगे। हमारे को उसमें योगा टीचर के हम पदस्थापना कर रहे हैं, दो हमारे मेल फीमेल दोनों हमारे वहाँ पे रहेंगे। इस प्रकार के वहाँ पर पैथोलॉजी को देखेंगे, वहाँ पर सारी सुविधाएं सारी सुविधाएं हम व्यवस्थित करेंगे।
बैठक में शामिल पर्यटन मंत्री उषा ठाकुर ने कहा कि आयुष के विस्तार की अपार संभावना है। आयुष की गतिविधियों का आवश्यकता के अनुसार तेजी से विस्तार होना चाहिए। भविष्य में आयुष के उपचार की और जरूरत बढ़ेगी।
आज माननीय आयुष मंत्री रामकिशोर जी ने हम लोगों को यहाँ आमंत्रित किया था और जैसा कि हम सब जानते हैं, आयुर्वेद चिकित्सा जगत का भविष्य है और कोविड नाइन्टीन के चुनौतीपूर्ण दौर में बहुत लोगों के प्राण यदि बचे हैं तो वो काढ़े ने बचाए हैं। मैं माननीय मंत्री जी को बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ कि उन्होंने जो हमारा एक महाविद्यालय था वहाँ खुशीलाल, उसमें काढ़ा निर्माण करा के और एक नवाचार किया और देश के कई विभागों ने उनसे मार्गदर्शन लेकर इस काम को आगे बढ़ाया।
गौरतलब है कि कोरोना काल में आयुर्वेदिक काढ़े ने लोगों की जान बचाने में अहम भूमिका निभाई थी, जिसके बाद आम जनता में आयुर्वेद के प्रति विश्वास बढ़ा है। ऐसे में आयुर्वेद औषधालय के विस्तार पर सरकार निरंतर प्रयास करने में जुटी है। इंदौर से जितेंद्र चौहान की रिपोर्ट।